आज हम जानेंगे अगर आप भी जीमेल आईडी का पासवर्ड बना रहे हो या कोई भी पासवर्ड बना रहे हो, आपको देखने को मिल रहा है create a strong password with a mix of letters, numbers and symbols. तो ये क्या लिखा है, इसमें हम क्या-क्या एंटर कर सकते हैं, आइए जानते हैं। इसका हिंदी मीनिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे से कहने का मतलब ये है कि आप एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाइए जिसके अंदर कुछ चीज़ें मिली होनी चाहिए, जैसे कि कोई नंबर, कोई ए बी सी डी और कोई सिंबल्स। आप सिंपल पासवर्ड रख सकते हैं, यहाँ पे कोई भी अपना मोबाइल नंबर या कोई भी नाम एंटर कर दीजिए, पर वो आठ नंबर का यानी आठ डिजिट का होना चाहिए। पर आपको यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना होगा, ज़रूरी नहीं है, बाकी आप नॉर्मल पासवर्ड रख सकते हैं। मान लीजिए मैं अपना पासवर्ड रखता हूँ एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये हो गया एक सिंपल पासवर्ड। इस पासवर्ड को कोई भी गैस कर सकता है और कोई भी इसे डाल के मेरा अकाउंट ओपन कर सकता है। पर मैं चाहता हूँ कि मेरा कोई भी अकाउंट ओपन ना करे, तो मैं क्या करूँगा, मैं अपना पहले नाम डालूँगा Rahul, R A H U L, फिर मैं डालूँगा यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर निन्यानवे पचास, फिर मैं डाल दूँगा यहाँ पे एट the rate. इसके बाद मेरा पासवर्ड स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। बाकी आप अपना पूरा नाम भी एंटर कर सकते हैं, अपना फ़ोन नंबर भी एंटर कर सकते हैं। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।